नमस्कार में हुनी वेदिता शुकला बीजेपी पर हमला बोलते बोलते कॉंग्रिस प्रवक्ता अभिशेक मनुस सिंग भी जांच एजनसी के अधिकारियों को भी धमकी दे बैठे जो कॉंग्रिस मोधी सरकार पर केंद्रिय संस्थाव को नश्ट करने का आरोप लगाती रही है उसी पार्टी के प्रवक्ता अभिशेक मनुस सिंग भी रॉबर्ट वाडरा के बचाव में जांच अधिकारियों को ही धमकी देते नजर आ रहे हैं उन्होंने कहा कि उन्हें याद रखना चाहिए कि समय और चुनाव परिणाम बदलते हैं इससे पहले अक्टूबर में ही कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी ने सरदार पटेल की प्रतिमा सेच्चू अफ यूनिटी के अनावरण के मौके पर बीजेपी पर निशाना साधा था उन्होंने ट्वीट कर कहा था कि ये विडम्बना है कि सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया जा रहा है लेकिन उन्होंने जिन संस्थाओं के निर्मान में मदद की उन्हें ध्वस्त किया जा रहा है आपको बता दे कि प्रवर्तन निदेशाला यानि ED की टीम रक्षा सौधों में कमिशन मामले में रॉबर्ट वाडरा और उनके सहयोगियों के ठिकानों पर शुक्रवार सुभा से छापे मारी कर रही है ये छापे मारी दिल्ली समेत NCR इलाके में की जा रही है ED ने रॉबर्ट वाडरा के बेहत करीबी रहे कॉंग्रेस नेता जगदीश शर्मा के ठिकाने पर भी छापे मारी की है कॉंग्रेस इस छापे मारी को बीजेपी की बदले की कारवाई बता रही है